ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 7th Class के लिए chapter number 11 Perimeter and Area, और ये ट्राई दीज है पेज नंबर 225, 225 पर। हमें यहाँ पे यूनिट कन्वर्जन करना है, एक यूनिट से दूसरी यूनिट में कन्वर्जन करना है, लेकिन ऐसा करने के लिए जो लेंथ की, जो लेंथ या एरिया एक से दूसरे में कन्वर्जन करने के लिए हमें उनकी वैल्यू का भी पता होना ज़रूरी है। जैसे कि सेंटीमीटर स्क्वायर से हमें मिलीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो आपको पता होना चाहिए कि एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं। वैसे ही हेक्टेयर से मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो आपको पता होना चाहिए कि एक हेक्टेयर में कितने मीटर स्क्वायर होते हैं, एंड सो ऑन। तो चलिए करते हैं, समझते हैं और करते भी हैं, और आपको ये याद रखने हैं थोड़े टाइम के लिए। पहले थोड़ा सा अच्छे से लर्न कीजिए, उसके बाद वो जब अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए तो फिर नेक्स्ट टाइप के सम्स कीजिएगा। कुछ मैं आपको सम्स भी दूंगा करने के लिए, आप इनके साथ कंपेयर करके वो कीजिएगा, इसी से आपका माइंड बढ़ेगा और ये चीज़ें आपको ज़्यादा अच्छे से आएगी। ओके, और वो सम्स आपको मिलेंगे वीडियो की एंडिंग के अंदर। तो यहाँ कर रहे हैं हम try these page number 225। पहला पार्ट है 50 सेंटीमीटर स्क्वायर से हमें इसको मिलीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, और वो कितना मिलीमीटर स्क्वायर होगा हमें नहीं पता, वो हम अब निकालेंगे। आपको पता है कि एक सेंटीमीटर कितने के बराबर होता है, जो ये देखिए स्केल है, ये स्केल के अंदर ये 4 से लेकर के 5 तक एक सेंटीमीटर है और ये 10 डिवीजन्स में बटा हुआ है। जो एक डिवीजन है वो एक मिलीमीटर के बराबर होती है, तो एक सेंटीमीटर हुआ 10 मिलीमीटर के बराबर। सेंटीमीटर को सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई करोगे तो 10 मल्टीप्लाई 10, क्योंकि एक सेंटीमीटर की वैल्यू एक जो 10 एम एम है तो 2 सेंटीमीटर है तो 2 बार 10 एम एम से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बना 100 मिलीमीटर स्क्वायर। इसका मतलब क्या हुआ कि एक सेंटीमीटर स्क्वायर वो बराबर होता है हंड्रेड मिलीमीटर स्क्वायर के, राइट। ये कैसे आया मैंने ये भी लिख दिया। तो अब आप आसानी से कन्वर्जन कर सकते हैं कि 50 सेंटीमीटर स्क्वायर कितने के बराबर होगा। हमें क्या करना है, सेंटीमीटर स्क्वायर की वैल्यू को पुट करना है जो कि 100 मिलीमीटर स्क्वायर है। कन्वर्जन ऐसे होगा। ओके, जैसे कि पाँच रुपये है तो उसको पैसे में कन्वर्ट करना है तो क्या करते हैं हम, रुपये की वैल्यू रखते हैं हंड्रेड पैसे, तो फाइव मल्टीप्लाई हंड्रेड फाइव हंड्रेड पैसे। वैसे ही सेंटीमीटर स्क्वायर की वैल्यू को आप पुट करेंगे, वो जो यहाँ पर हंड्रेड मिलीमीटर स्क्वायर है, तो ये बना फाइव थाउजेंड मिलीमीटर स्क्वायर। बोलो कोई दिक्कत है? नहीं ना? समझ में आया आपको? वेरी गुड। तो अब आप फटाफट से क्या करेंगे, ऐसा आप इसलिए भी करेंगे क्योंकि ये आपके लिए ही बेनिफिशियल है। एक, आपको खुद से ही ये होगा कि हाँ भाई हमने अपनी तरफ से सर को कुछ, सर के लिए कुछ किया है, और ये इसलिए भी आपके लिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मुझे एनर्जी मिलेगी और मैं और ज़ोर शोर के साथ आपके लिए जुट जाऊंगा और आपके लिए लगातार वीडियोज़ अपलोड करूंगा। ओके, तो चलिए अब आगे का पार्ट करते हैं। टू हेक्टेयर को हमें कन्वर्ट करना है मीटर स्क्वायर के अंदर, तो आपको पता होना चाहिए कि वन हेक्टेयर कितने के बराबर होता है। ओके, तो ये है सॉल्यूशन इसी का सेकंड पार्ट। टू हेक्टेयर में कितने मीटर स्क्वायर होते हैं? वन हेक्टेयर बराबर होता है टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर के, आपको ये याद रखना है। ओके, तो टू हेक्टेयर बराबर होगा टेन थाउजेंड, मल्टीप्लाई कर देंगे two multiply ten thousand metre square के, तो ये बना twenty thousand metre square answer. Okay, अब सॉल्यूशन थ्री, टेन मीटर स्क्वायर को हमें सेंटीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। तो इसके लिए आप ये देखिए कि एक मीटर स्क्वायर किस, कितने सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर होगा। उसके लिए पहले हम एक मीटर से सेंटीमीटर में, ये तो आपको पता ही है वन मीटर हंड्रेड सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो मीटर स्क्वायर बराबर होता है मीटर मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई मीटर। तो मीटर की वैल्यू हम ये रख देंगे hundred centimetre multiply hundred centimetre. दो जीरो इसकी, दो जीरो इसकी, तो चार जीरो आ जाएगी। टेन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर। वन मीटर स्क्वायर बराबर हुआ टेन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमें निकालना है कि ये टेन मीटर स्क्वायर कितने सेंटीमीटर स्क्वायर के बराबर हुआ। तो एक मीटर स्क्वायर बराबर है टेन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर के। हमें क्या करना होगा, मीटर स्क्वायर की वैल्यू को पुट करेंगे। टेन की जगह टेन आ गया, मीटर स्क्वायर की वैल्यू है टेन थाउजेंड, इसका मतलब ये हुआ one lakh centimetre square. Okay, ten metre square बराबर हुआ वन लाख सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आंसर हो गया। अब सॉल्यूशन फोर जो कि लास्ट है इस ट्राइदीज का, हमें कन्वर्ट करना है थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में, तो ये इसका उल्टा हो जाएगा। अभी हमने किया ना कि जैसे ये दो लाइनें आप, चलिए मैं इसको ऐसे करता हूँ, एक सेंटीमीटर कितने के बराबर होगा, देखो वन मीटर बराबर होता है हंड्रेड सेंटीमीटर के, तो एक सेंटीमीटर मीटर के रूप में निकालना हो, एक सेंटीमीटर कितने मीटर के बराबर होगा, ये हंड्रेड जो है इसके डिवाइड में आ जाएगा, तो एक सेंटीमीटर वन हंड्रेड मीटर के बराबर होता है। हंड्रेड मतलब बाद में टी एच एस लग गया, राइट, वन बाई हंड्रेड, उसे हंड्रेड कहेंगे। वन सेंटीमीटर बराबर वन बाई हंड्रेड मीटर, तो सेंटीमीटर स्क्वायर कितने के बराबर होगा, हमें सेंटीमीटर स्क्वायर से कन्वर्जन करना है ना, वन सेंटीमीटर स्क्वायर बराबर हुआ वन सेंटीमीटर मल्टीप्लाई वन सेंटीमीटर, और फिर यहाँ पर भी हम वैल्यू पुट करेंगे one by hundred metre multiply one by hundred metre. तो ये बना वन बाय दो जीरो इसकी, दो जीरो इसकी, तो चार जीरो आ गई, one by ten thousand metre square. Okay, हमें कन्वर्ट करना है थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर के अंदर। तो थाउजेंड की जगह तो थाउजेंड आ गया और एक सेंटीमीटर स्क्वायर की जगह जो हमने वैल्यू निकाली है ये आ जाएगी वन बाय टेन थाउजेंड मी, मैंने मीटर स्क्वायर लिख दिया, सो री, हाँ जी मीटर स्क्वायर ही तो करना है, सॉरी, हाँ ओके ओके चलो आ, इतने के बराबर हो गया, ठीक है। One two three four five six, one by ten metre square के। अब ये डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे zero point one metre square, one by ten, इसका मतलब एक डिजिट के पहले डेसिमल, कहीं पर डेसिमल नहीं है तो यहाँ पर है, तो डेसिमल जंप करेगा वो यहाँ आ जाएगा, और डेसिमल से पहले कोई ना कोई डिजिट तो लिखे तो अच्छा रहता है, तो zero point one metre square हो गया। ये हुआ हमारा आंसर। क्लियर हुआ कुछ? ओके, तो अभी पहले आप ये आ, देख लीजिए, यहाँ से स्टार्ट है, ये स्क्रीनशॉट इसके ले लीजिए, और अभी मैं आपके लिए और असाइनमेंट के तरीके से देता हूँ, वे सम्स सोल्व कीजिएगा। ओके, प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। अब डिक्टो नहीं मिलेंगे, थोड़ा सा अपना आप दिमाग लगाइए, जैसे कि यहाँ पे कन्वर्जन है 50 सेंटीमीटर स्क्वायर से मिलीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना, तो assignment convert the following. First part हो जाता है, अगर मैं कहूँ टेन थाउजेंड मिलीमीटर स्क्वायर को आपको कन्वर्ट करना है in centimetre square. Second part five thousand metre square को आपने कन्वर्ट करना है हेक्टेयर में। डेसिमल का इस्तेमाल अच्छे से समझ करके कीजिएगा। थर्ड पार्ट हो जाता है टेन थाउजेंड मिलीमीटर स्क्वायर को हम्म, अब वन किलोमीटर बराबर होता है थाउजेंड मीटर के, तो ये सब मैंने आपको दिया इन किलोमीटर स्क्वायर में, इसमें कन्वर्ट कीजिए, ठीक है। फोर्थ, तो ये एरिया की यूनिट्स हुई ना। अब कन्वर्ट करते हैं मीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर में। चलिए इतने काफ़ी है, आप इतना कीजिए और आप यकीन मानिए अगर आप ऐसे सोल्व करते हैं बेटा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। और इसे आप फिर आंसर कैसे इसके पता करेंगे, मैं अभी आपको फिर आंसर कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, ठीक है, जब आप मुझसे पूछेंगे। Thank you students for watching your own video. Bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई ट्राई दीज है तो ट्राई दीज इसके अंदर और, और ट्राई दीज नहीं है। अब हम करेंगे एक्सरसाइज 11.4, मिलते हैं।